नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। आज है 19 जनवरी और जैसे कि अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट की सीरीज चल रही है तो उसमें JSW energy limited का भी क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आ चुका है। तो उसके बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो JSW energy के बारे में आपको ज़्यादा एक्सप्लेन करना तो जरूरत नहीं है। रिन्यूएबल energy अगर जनरेशन करते हैं, जनरेशन मैन्युफैक्चर करते हैं, जनरे energy जनरेशन का भी काम करती है कंपनी, बेसिकली energy जनरेट करने का भी काम करती है कंपनी। और रिन्यूएबल energy के अंदर भी जेएसडब्ल्यू एक नामी गिरामी ब्रांड है जो काफ़ी अच्छे आउटकम के साथ, अच्छी अर्निंग और अच्छे ग्रोथ के साथ, अच्छे मैनेजमेंट के साथ कंपनी चल रही है। और जेएसडब्ल्यू का एक वेंचर खुद का ग्रुप है, तो उसमें energy के जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट है उसके बारे में बात करते चलिए, ज़्यादा समय ख़राब नहीं करते। तो देखिए आज इनका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आया, ठीक है। रिजल्ट में इन्होंने 60 पेजों की सीट अपलोड करी रिजल्ट के अंदर, तो उसमें उन्होंने पूरा एक्सप्लेन किया है आगे के फ्यूचर क्या रहने वाले हैं इन्हों के, कैसे ये इन्हों के बेटा कैसे अर्निंग पर्निंग सब चीज़ एक डिटेल वाइज एक एक वाइज यानी डीपली वाइज इन्होंने एक्सप्लेन करा है कि हमारे रिजल्ट, हमारी ग्रोथ, हमारे वर्किंग एरिया, पहली बार किसी कंपनी इतना इतना अल्टीमेट रिजल्ट देखने को मिल रहा है। यहाँ सिक्सटी, सिक्सटी पेजों की एक शीट अपलोड करी इन्होंने Bse पे कि हमारे क्वार्टर थ्री के रिजल्ट इस प्रकार से आए हैं और इस प्रकार हम लोग ग्रोथ कर रहे हैं, इस प्रकार का हम वर्किंग कर रहे हैं, इस तरह की हम चैरिटी कर रहे हैं। ये सब चीज़ें उन्होंने इंक्लूड करी अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के अंदर। अब देखिए इसके ज़्यादा समय खराब नहीं करते, चलते हैं इसका मेन मेन इसके क्वार्टर थ्री का रिजल्ट कैसा रहा उसके बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना वीडियो लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो Nse Bse दोनों पर रजिस्टर्ड है JSW energy limited. तो इसका मार्केट कैप है आज की डेट में इक्यावन हज़ार दो सौ उनहत्तर करोड़ रुपये का। स्टॉक पी चल रहा है फिफ्टी टू पॉइंट एट पर एट का। स्टॉक आर ओ सी चल रहा है एट पॉइंट एटी सेवन परसेंट का। बुक वैल्यू इसकी छियानवे रुपये की है और R O return of equity पाँच पॉइंट नाइन्टी फोर परसेंट है। डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया है जीरो पॉइंट सिक्सटी फोर परसेंट और फेस वैल्यू इसकी है दस रुपये की। ये हो गया। अब इसके अंदर पॉजिटिव साइन क्या है, बस कंपनी ने अपना डिविडेंड मेंटेन रखा है, ट्वेंटी सिक्स परसेंट ऑफ मेंटेन रखा है। और बाकी इसके क्वार्टर थ्री का जो रिजल्ट है उसकी बात करते हैं, देखिए क्वार्टर थ्री के रिजल्ट दिसंबर 2021, तो इसकी टोटल सेल हुई है, ये करोड़ के अंदर है, टोटल सेल हुई है इनकी एक हज़ार आठ सौ चौरानवे करोड़ रुपए की। इनका टोटल एक्सपेंस हुआ इस क्वार्टर में एक हज़ार एक सौ दो करोड़ रुपए का। ऑपरेशन प्रॉफिट आया इनको सात सौ इक्यानवे करोड़ रुपए का और नेट प्रॉफिट इनको आया है तीन सौ चौबीस करोड़ रुपए का और ईपीएस इनका इस क्वार्टर में आया एक सौ सत्तानवे का। अब लास्ट क्वार्टर में इनकी सेल थी दो हज़ार सतासी करोड़ रुपए की, तो वो घट के हुई है एक हज़ार आठ सौ चौरानवे करोड़ रुपए की। ऑपरेशन प्रॉफिट नौ सौ तीस करोड़ था, वो घट के हुआ सात सौ इक्यानवे करोड़ रुपए का और नेट प्रॉफिट तीन सौ उनतालीस करोड़ से घट के हुआ तीन सौ चौबीस और ईपीएस लास्ट क्वार्टर था टू पॉइंट जीरो सिक्स, वो घट के हुआ वन पॉइंट नाइन्टी सेवन। अब ईयर ईयर वाइज कंपेरिजन करेंगे तो ईयर ईयर वाइज लास्ट ईयर इनका रेवेन्यू जनरेट हुआ था, टोटल सेल अब जनरेट हुई थी इनकी एक हज़ार छः सौ नौ करोड़ रुपए की, वो बढ़ के हुई है एक हज़ार आठ सौ चौरानवे करोड़ रुपए का। और ऑपरेशन प्रॉफिट आया इनका छः सौ चार करोड़ का, बढ़ के हुआ सात सौ इक्यानवे करोड़ रुपए का। और नेट प्रॉफिट आया था इनको last last year year wise तो एक सौ चौबीस करोड़ से बढ़ के हुआ तीन सौ चौबीस करोड़। तो नेट प्रॉफिट में काफ़ी अच्छा इजाफा देखने को मिला हमारा, और प्रॉफिट में भी। वहीं ईपीएस की बात करेंगे, ईपीएस में भी अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिली है ईयर ईयर वाइज। तो लास्ट ईयर ईपीएस था जीरो पॉइंट सेवेंटी फाइव, वो बढ़ के हुआ वन पॉइंट नाइन्टी सेवन। देखिए कंपैरिजन करेंगे तो ईयर ईयर वाइज और क्वार्टर क्वार्टर वाइज, तो रिजल्ट क्वार्टर क्वार्टर वाइज थोड़ा सा डाउनफॉल देखने को मिला, बट ईयर ईयर वाइज अच्छा रिजल्ट देखने को मिला। और सेल्स में बस ज़्यादा कमी नहीं है, दो सौ करोड़ रुपए के आसपास की कमी है सेल्स के अंदर, बाकी एवरेज वहीं पे आ जाती है। बाकी रिजल्ट काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है हमारे को ईयर ईयर वाइज, और क्वार्टर क्वार्टर वाइज थोड़ा सा टेन परसेंट का डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। बाकी निकलेस करते हैं कि इतनी बड़ी कंपनी का छोटा ऊपर नीचे चल सकता है, बाकी रिजल्ट काफ़ी सही देखने को मिल रहा है हमारे को। थोड़ा सा थोड़ा सा हर्डल है हमारे को, बस quarter quarter result quarter quarter थोड़ा सा डाउनफॉल देखने को मिला, बाकी ईयर ईयर अच्छा रिजल्ट देखने को मिला है। अब इस रिजल्ट का इंपैक्ट कैसा रहने वाला है कल के दिन, उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न क्या निकल के आई है वो देख लेते हैं। तो अभी शेयर होल्डिंग इसकी अपडेट नहीं हुई है, तो आज के दिन इसका ट्रेडिंग सेशन कैसा रहा वो देख लेते हैं। तो आज के दिन ये ढाई परसेंट की तेजी के साथ ये बंद हुआ है, ठीक है। आज ये तीन सौ तीन रुपये सत्तर पैसे पर ओपन होता है। हाई मारा तीन सौ अट्ठारह रुपये पिचासी पैसे का, लो मारा दो सौ बानवे पॉइंट पचपन पैसे का, फिफ्टी टू हाई है इसका चार सौ आठ रुपये का, फिफ्टी टू लो है उनहत्तर रुपये पच्चीस पैसे का। पाँच दिन के अंदर अभी तक इसने हमारा zero point ninety seven percent return दिया पॉजिटिव में। वन मंथ के अंदर अभी तक इसने दस परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। सिक्स मंथ के अंदर अभी तक चौवन परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में। ईयर टू डेट के अंदर अभी तक four point thirty five percent return दिया इसने पॉजिटिव में। अब इसके अंदर और क्या है, तो चलिए हम इसका इसका हम लोग डेली चार्ट, पहले डेली चार्ट ओपन करते हैं, क्योंकि रिजल्ट का इंपैक्ट डेली चार्ट पे ही दिखेगा आपको। तो डेली चार्ट पे आज के दिन जो कैंडल बन के, देखिए एक हडल में शेयर काफ़ी टाइम से चल रहा था, तीन सौ, तीन सौ से लेके दो सौ पचानवे से लेके तीन सौ बीस के आसपास में एक हडल चल रहा था। उस हडल का आज ब्रेकआउट करेगा कल के दिन। ये देखिए आज इसने जो क्लोजिंग मारी है, एक हैमर कैंडल बनाई है, बहुत ही उमुंदा तरीके की एक हैमर कैंडल बनाई है, देख सकते हैं आज के दिन में। तो आज के दिन में इसने हैमर कैंडल बनाई है। अब आप दस से पंद्रह दिन का टारगेट लेके चलिए, यहाँ से तीन सौ तीन का स्टॉप लॉस लेके चलेंगे हम लोग। तो ये हैमर जो कैंडल बनी है, तो ये हैमर कैंडल तेजी को इंडिकेशन कर रही है और M A C D up trending है, आर एस आई भी अप ट्रेंडिंग की तरफ है। तो यहाँ से जो पहला टारगेट निकल के आएगा वो निकलेगा तीन सौ बीस का, और तीन सौ तीस तक के टारगेट मेरे को ईजिली दिख रहे हैं इस वीक के अंदर। तीन सौ तीस तक के टारगेट आपको इजीली दिख जाएंगे, क्योंकि आज एक हैमर कैंडल बनाई है और तीन सौ बीस की टेरिटरी में शेयर काफ़ी टाइम से फंसा हुआ था, ये देख सकते हैं आप, यानी कि दिसंबर से लेके अभी तक तीन सौ दस तीन सौ बीस के बीच में ये फंसा हुआ है।
ठीक है ना। दिसंबर के मंथ से लेकर डेढ़ दो महीने से ये 320 के हडल में फंसा हुआ था। अब मुझे लगता है यहाँ से तीन सौ, 330 तक के लेवल ईजिली दिखा देगा। तो 303 का स्टॉप लॉस से लेकर अभी भी बाय कर सकते हैं आप। पहला टारगेट 320 का, दूसरा टारगेट 330 का। ये 10 दिन का टारगेट दे रहा हूँ, एक हफ्ते के अंदर टारगेट अचीव हो जाएंगे, क्योंकि रिजल्ट का इंपैक्ट देखने को रिजल्ट अच्छा है, क्वार्टर क्वार्टर वाइज थोड़ा सा डाउन है, बट ईयर ईयर वाइज काफ़ी अच्छा देखने को मिला है। और जो हडल था और जो आज कैंडल बना के बंद हुआ है, इसका मतलब तेजी इंडिकेशन कर रहा है चार्ट पे, तो तेजी का मूवमेंट और बना रहेगा। कल के दिन इसमें और तेजी देखने को मिलेगी। अगर आपके पास है तो होल्ड करिए, फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं तो 303 के स्टॉप लॉस से बाय करिए। पहला टारगेट 320 का, दूसरा टारगेट 330 का, इन दो टारगेट बाय करिए, पेशेंस साथ होल्ड रखिए। मैं आशा करता हूं कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप सहमत होंगे, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.